तो देश के दिग्गज उद्योगपति रतन टाटा नहीं रहे। बीती रात Mumbai के ब्रीच कैंडी अस्पताल में उनका निधन हो गया। रतन टाटा छियासी साल के थे। टाटा के निधन के बाद देश भर में शोक की लहर है। रतन टाटा का पार्थिव शरीर उनके कुलाबा स्थित घर पर पहुंच गया है। शाम चार बजे रतन टाटा का पार्थिव शरीर National Centre for Performing Arts में आम लोगों के लिए अंतिम दर्शन के लिए रखा जाएगा। उसके बाद पार्थिव शरीर को वर्ली शमशान ले जाया जाएगा, जहां रतन टाटा का अंतिम संस्कार कर दिया जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रतन टाटा को दूरदर्शी बताकर शोक व्यक्त किया है। राष्ट्रपति समेत कई दिग्गजों का शोक संदेश एक्स प्लेटफॉर्म पर आया है। सबसे सस्ती कार नैनो लाने वाले उद्योगपति रतन टाटा, Mumbai में रतन टाटा का अंतिम संस्कार आज शाम चार बजे किया जाएगा। एक लंबा सफर जिसे देश के उद्योग जगत ने हमेशा एक आइकॉन के तौर पर देखा, एक लेजेंड के तौर पर देखा। अब पार्थिव शरीर घर पहुंच चुका है। देर रात अंतिम सांस रतन टाटा ने ली।
I wish you well, and I am very envious of you coming out into the India of today and tomorrow, which is going to be a great country.
दुनिया के बड़े उद्योगपतियों में से एक, लेकिन देश प्रथम की सोच रखने वाले, अकूत दौलतमंद होने के बावजूद अपनी साधारण जीवन शैली की पहचान रखने वाले, नामुमकिन को मुमकिन करने का मादा रखने वाले, जिनकी सफलता की कहानियां पीढ़ियों के लिए प्रेरणादायी हैं, खामोशी से कामयाबी हासिल करने का मंत्र जानने वाले देश के अनमोल रतन रतन टाटा सबको अलविदा कह गए। रतन टाटा को दुनिया के एक बड़े उद्योगपति से ज्यादा एक सच्चे देशभक्त, समाज सेवी, एक दरिया दिल इंसान के तौर पर जानती रही। एक ऐसी अजीम शख्सियत जिसने भारत के आज और कल को सुरक्षित करने के लिए अपनी पूरी जिंदगी खपा दी। यही वजह है कि जो सम्मान और प्यार रतन टाटा को हासिल हुआ वो दूसरे उद्योगपतियों के लिए सपना हो सकता है। कोरोना काल में जब कंपनियां बड़े पैमाने पर कर्मचारियों की छंटनी करती रहीं तो रतन टाटा ने इसका विरोध करते हुए नैतिकता के खिलाफ बताया। यही नहीं, उन्होंने कोरोना महामारी के दौरान सबसे बड़ी मदद देकर मिसाल पेश की।
नमक से लेकर सॉफ्टवेयर बनाने वाली दिग्गज कंपनी टाटा समूह का इक्कीस सालों तक नेतृत्व करने वाले रतन टाटा का जन्म अट्ठाईस दिसंबर उन्नीस सौ सैंतीस को हुआ। वो टाटा ग्रुप के संस्थापक जमशेदजी टाटा के परपोते थे। हार्वर्ड बिजनेस स्कूल से मैनेजमेंट की पढ़ाई की। रतन टाटा साल उन्नीस सौ नब्बे से दो हज़ार बारह तक ग्रुप के चेयरमैन रहे और अक्टूबर दो हज़ार सोलह से फरवरी दो हज़ार सत्रह तक अंतरिम चेयरमैन। टाटा ग्रुप के चैरिटेबल ट्रस्ट की जिम्मेदारी भी उनके पास रही। उन्हें साल दो हज़ार में पद्म भूषण और साल दो हज़ार आठ में पद्म विभूषण सम्मान दिया गया। साल दो हज़ार नौ में रतन टाटा ने मध्यम वर्ग के लिए एक लाख रुपए से कम कीमत में नैनो कार लॉन्च की, जिसकी प्रेरणा उन्हें Mumbai की तेज बारिश में दुपहिया वाहन पर चार लोगों के एक परिवार को भीगते हुए देखने पर मिली।
So many Indians, Indian families, young Indian families, I saw them on two-wheelers, the father sitting on a scooter, his son standing in front of him, his wife behind him with a baby in, in her arms, and on slippery roads when there's rain or on in the night. I asked myself, this is a very dangerous way for a family to travel. So can we give that family a safe form of transport where they can be protected from the rain, where they would be safe, safer in the night? And that's what started me on the, on the thought, a new small one lakh car.
Ratan Tata की जिंदगी हमें सिखाती है कि अगर कोई अपने जीवन में इतना बड़ा होकर भी छोटे और बड़ों का सम्मान करना शुरू कर दे तो यकीनन सफलता दूर नहीं रहती। रतन टाटा भले ही अब दुनिया से विदा हो गए, लेकिन एक सौ चालीस करोड़ भारतीयों के दिल में वो हमेशा प्रेरणा देते रहेंगे।
शोक संदेश आने का सिलसिला शुरू हो चुका है। टाटा सन्स ने किस तरीके से शोक व्यक्त किया है, कैसे श्रद्धांजलि दी है, ये आपको दिखा देते हैं, क्योंकि तमाम दिग्गज इस वक्त अपना शोक व्यक्त कर रहे हैं। एन चंद्रशेखर जो चेयरमैन है टाटा सन्स के, उन्होंने कहा है बहुत गहरे दुख के साथ विदाई दे रहे हैं, जो वास्तव में एक असाधारण नेता थे, जिनके अतुल्य योगदान ने न केवल टाटा समूह को बल्कि हमारे राष्ट्र के ताने बाने को आकार दिया। टाटा समूह के लिए श्री टाटा एक चेयरमैन से कहीं बढ़कर थे। मेरे लिए वो एक गुरु, मार्गदर्शक, मित्र थे। उत्कृष्टता, अखंडता और नवाचार के प्रति अटूट प्रतिबद्धता के साथ उनके नेतृत्व में टाटा समूह ने अपने नैतिक मानदंडों के प्रति हमेशा सच्चे रहते हुए अपने वैश्विक पद चिन्ह का विस्तार किया। श्री टाटा के परोपकार और समाज के विकास के प्रति समर्पण के लाखों लोगों के समर्पण को छुआ है। शिक्षा से लेकर स्वास्थ्य सेवा तक उनकी पहल ने एक गहरी छाप छोड़ी है जो आने वाली पीढ़ियों को लाभान्वित करेगी।
पूरे टाटा परिवार की ओर से मैं उनके प्रियजनों के प्रति अपनी गहरी संवेदना व्यक्त करता हूं। उनकी विरासत हमें प्रेरित करती रहेगी, क्योंकि हम उन सिद्धांतों को बनाए रखने का प्रयास करते हैं जिनका उन्होंने इतने जुनून के साथ समर्थन किया।